नमस्कार दोस्तों, मेरे palm reading channel में आपका बहुत बहुत स्वागत है। आइए आज उनचालीस वर्ष के पुरुष के पाम का एनालिसिस करेंगे, इनके सवालों का जवाब करेंगे। तो सर्वप्रथम इनके सवालों को सुनेंगे, फिर एक एक करके इनके सवालों का उत्तर करेंगे। उससे पहले अगर आप लोगों ने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो कृपया करके चैनल को सब्सक्राइब कर ले, बेल आइकन को प्रेस कर दें ताकि लेटेस्ट नोटिफिकेशन आपको मिल जाए। तो चलिए शुरू करते हैं। इनका क्वेश्चन इस प्रकार है, वर्तमान समय में ये व्यापार कर रहे हैं, कुछ दिन पहले हालात ठीक नहीं थे, अभी हल्के हल्के सुधरने स्टार्ट हुए हैं। तो आने वाले समय में ये जानना चाहते हैं कि आने वाले समय में कैसा रहेगा, बहुत ही अच्छा रहेगा अथवा बुरा रहेगा, कैसा इनका व्यापारिक दृष्टिकोण से चीज़ें इनके हाथ पर दिख रही है और आगे ये कितना पैसा कमा पाएंगे। वैसे काफ़ी चाहत रखते हैं, काफ़ी ज़्यादा पैसे कमाने की चाहत रखते हैं। वो तो आप सभी व्यक्ति कोई भी कार्य को करते हैं तो एक चाहत को लेकर करते हैं। पैसा कमाना उद्देश्य से, व्यापारिक दृष्टिकोण से तो सभी का होता है और ऐसे भी लोगों का पैसा कमाना उद्देश्य से जरूर होता है, क्योंकि बिना पैसे के क्या मिलता है। एक और बड़ी बात मैं आपसे कह रहा हूं, तो क्या हाथ पर ऐसी कुछ चमत्कारी अवस्थाएं अवस्थित हैं कि आने वाले समय में अमीर बना जा सकता है? क्योंकि अब देखो, जब आपकी आयु उनचालीस चालीस वर्ष की हो जाती है तो अगर कामयाबी उस कदर ना मिली होती तो थोड़ी धुंधलाहट आपके मन में जरूर आता है और थोड़ा आप संकोच करते हैं चीज़ों को बोलने में। आप जब युवा होते हैं, बहुत ज़्यादा युवा होते हैं तो एक अलग बात होता है। तो आप बिल्कुल चिंता ना करें, अमीर तो कभी भी बना जा सकता है। भाग्य ही एक ऐसा चीज़ है जिसमें आयु का कोई रोल नहीं है, भाग्य कभी भी बदला जा सकता है। ऐसे बहुत से लोग हैं जो साठ-साठ वर्ष के बाद भी करोड़पति बने हैं, अचानक से करोड़पति बने हैं, देखते देखते करोड़पति बने हैं। आज आपके सामने घूम रहे थे, कल वो ऑडी से घूम रहे हैं। ऐसे बहुत से लोग हैं। तो डेफिनेटली उनके हाथ पर कोई चमत्कारी अवस्था जरूर होगी। अगर किसी व्यक्ति ने उनका, उनका हाथ पढ़ा होगा तो उस व्यक्ति ने उसे जरूर कहा होगा कि आपकी ज़िंदगी बदलेगी। तो इसी प्रकार से इनकी हथेली भी बड़ी चमत्कारी है। इनके हाथ पर भी कुछ शानदार अवस्थाएं अवस्थित है, जिसके एवज में जातक की ज़िंदगी पर धन लाभ जरूर होता है, जातक की ज़िंदगी पर पैसा जरूर आता है। तो अपनी अपनी हथेली खोल लीजिए, क्योंकि इनके सूर्य पर्वत पर मोल जैसी आकृति है, नहीं सूर्य पर्वत पर फिश जैसी आकृति है। मोल तो बड़ा खराब चीज़ हो जाएगा, वो निकल गया मुंह से। सूर्य पर्वत पर फिश जैसी आकृति है जो बहुत ज़बरदस्त माना जाता है धन कमाई को लेके, पैसे को लेके। अब कुछ लोग बोलेंगे गुरुजी इसमें कितनी सत्यता है कि फिश बहुत महत्वपूर्ण माना जाता है, तो सौ का सौ परसेंट सत्यता है, इस, इसमें कोई संदेह नहीं रखना है आपको। लेकिन आ, सारी चमकने वाली चीज़ सोना नहीं होती, वैसे ही सारा फिश आपको करोड़पति नहीं बनाता। तो आपको देखने आना चाहिए, आप ज़बरदस्ती का फिश नहीं बना सकते, कुछ इमेजनरी रेखाओं से आप फिश का निर्माण नहीं कर सकते। इसी के लिए तो मैं अपने वीडियोस को बहुत डिटेल्स में लाने का कोशिश करता हूँ कि आपको समझ में आ जाए। दो तीन मिनट मुझे बोलना ही पड़े तो कोई दिक्कत नहीं है, आपको समझ में जरूर आ जाए।
तो मैं आपको दिखाता हूं इनके हाथ पर ऐसा क्या फिश है। अब अपने हथेली का अध्ययन कैसे करें, तो किसी भी व्यक्ति का सूर्य पर्वत यहाँ पर से होता है ये वाला, और इनके यहाँ पर से एक फिश जैसी आकृति का निर्माण दिख रहा है, स्पष्टता के साथ दिख रहा है, कोई संदेह नहीं है। अब ये फिश क्या इनको करोड़पति बना सकता है? ये एक मेजर प्रश्न इनके भी जहन में होगा, हमारे भी जहन में है, और खास करके हमारे व्यूवर्स, सज्जन व्यूवर्स के जहन में होगा। तो देखिए ये फिश इनको करोड़पति नहीं बनाएगा। अब आप बोलेंगे थोड़ी देर पहले गुरुजी आप कह रहे थे कि इनके हाथ पर एक चमत्कारी योग अवस्थित हो रही है, तो फिर आप करोड़पति क्यों नहीं बनाएगा जब ये करोड़ों वाला चिन्ह होता है? क्योंकि ये साइन अभी बन रहा है। तो आपको डिफरेंस समझ में आना चाहिए, आपको डिफरेंस समझ में आना चाहिए कौन साइन कितना विजिबल है, कौन साइन कितना एक्टिवेटेड है, ये चीज़ आपको समझ में आना चाहिए, तभी जाके किसी भी साइन का आप सही तरीके से आकलन कर पाएंगे उसके फल के विषय हेतु। तो यहाँ पर से ये फिश तो डेफिनेटली मुझे दिख रहा है, लेकिन ये बहुत ज़्यादा विजिबल ना होने की वजह से, ये जो फिश मैंने आपको दिखाया ये बहुत ज़्यादा विजिबल ना होने की वजह से इसके फल थोड़े विलंब से जातक की ज़िंदगी पर आते हैं। जब तक कोई विजिबल नहीं होगा, जब तक रेखाओं में कोई बात नहीं होगी, विजिबिलिटी नहीं होगी, तब तक आप कैसे बता सकते हैं कि ये फिश बन ही जाएगा? कैसे इतना कॉन्फिडेंस के साथ कह सकते हैं? हाँ, एक पॉजिटिव होप जरूर आप ले सकते हैं, और भी प्रकार की अवस्थाएं हाथ पर होती है। तो कोई भी साइन अगर बनता है अथवा नहीं बनता है, तो एक ज्योतिष, एक डॉक्टर इस चीज़ को समझ जाता है कि व्यक्ति कितना बीमार हो सकता है या उसके हाथ पर साइन बन सकता है अथवा नहीं बन सकता है। तो एक fish sign जैसी आकृति बन रही है और मुझे ऐसा लगता है कि ये बनेगी। फिलहाल अभी इसके कोई फल नहीं, जब से ये बनेगा तब से इसके फल, और अभी फ़िलहाल कोई फल नहीं। अब कुछ व्यक्ति बोलेंगे गुरुजी फिर मैं अपने हाथ को देख के कैसे समझूं कि हमारे हाथ पर भी फिश है और मैं कैसे इसको एक्टिवेटेड समझूं? तो बहुत ही अच्छा प्रश्न होगा ये। देखिए, जब भी आपके हाथ पर फिश होगा ना, तो उसकी रेखाओं में स्ट्रेंथ होगा, वो रेखाएं विजिबल होंगी, बहुत ज़्यादा विजिबल होंगी। जितनी विजिबल इनकी सूर्य रेखा है, अगर इतनी विजिबल ये फिश की रेखाएं होती, जो ब्रांचेस है दोनों रेखा, वो अगर विजिबल होती तो ज़्यादा कारगर होता। क्योंकि विजिबिलिटी ना होने की वजह से इसका अर्थ है कि ये बन रहा है, और जब कोई साइन बन रहा होता है तब उसके फल के विषय में हम बात नहीं करते, जब वो बन जाता है तब उसके बारे में बात करते हैं। लेकिन ये जरूर कह सकते हैं कि ये बन रहा है तो इसके अच्छे ही फल जातक की ज़िंदगी पर आएंगे, कोई बड़ी बात नहीं है, करोड़पति आपको बना सकता है, क्योंकि अच्छा इंडिकेशन है, अच्छा साइन है। तो पहला पॉजिटिविटी ये है। अब मैं दिखाता हूं और पॉजिटिविटी। केवल एक पॉजिटिविटी से आप ज़िंदगी पर आगे नहीं बढ़ते, इसके उपरांत और भी पॉजिटिविटी होनी चाहिए। जैसे कि एक स्क्वायर जैसी आकृति यहाँ भी दिख रही है आपकी प्रबलतम, और आगे भी भाग्य रेखा का ब्रांच है जो कि बहुत शानदार होकर यहाँ भी चल रहा है। ये भी एक त्रिभुजनुमा आकृति जो कि दिख रही है भाग्य रेखा पर। इसके उपरांत शुरुआती दौर से भाग्य रेखा ठीक थी, लेकिन कुछ आयु के बाद ही ठीक थी, वो मैं नेगेटिविटी में बताने का कोशिश करूंगा। जीवन रेखा पर एक समय के बाद प्रगति की रेखा जो लाइफ में प्रगति और तरक्की को इंडिकेट करती है, ये आपकी लाइफ लाइन इस बात का परिचय करा रही है। एक शानदार लाइफ लाइन आपके हाथ पर अवस्थित है, ये कहीं ना कहीं आपको एनर्जेटिक बनाता है, एनर्जी का सूचक होता है ये साइन, बहुत बढ़िया है।
और इसके उपरांत एक मंगल रेखा भी है जो मुसीबतों से बचाव कराता है, और कुछ एक बुध रेखा भी बन रही है, लेकिन बहुत अच्छी स्ट्रेंथ ना होने की वजह से इसके फल भी थोड़े विलंब से आते हैं। तो अगर रेखाओं की मैं बात करूं, रेखाओं की माया जाल की मैं बात करूं, तो आपके हाथ पर कुछ शानदार शानदार अवस्थाएं अवस्थित हैं, जिसके संदर्भ में ये बात कहा जा सकता है कि आने वाला समय आपके लिए गोल्डन होगा। लेकिन ये कब होगा, ये थोड़ा सा असमंजस की स्थिति जरूर रहेगी, लेकिन हाँ, मैं 40 वर्षों के बाद मान सकता हूँ। तो कोई भी इंडिकेशन जब तक विजिबल ना हो तब तक इसके फल को लेके ज़्यादा आश्वस्त नहीं होना है, ना लोगों को करना चाहिए। जब ये विजिबल हो जाए फिर तो बिल्कुल आश्वस्त होइए आप। और हालांकि मुझे इसमें है ही कॉन्फिडेंस है ही कि ये आगे चल के बन सकता है, अच्छा फल दे सकता है। इसके उपरांत और भी चीज़ें हैं कि केवल आप रेखाओं से आगे नहीं बढ़ते, रेखाओं के साथ साथ ग्रहों की कंडीशंस भी आपके हाथ पर अच्छी होनी चाहिए, तभी जाके ज़िंदगी पर ज़्यादा तरक्की मिलती है। शुक्र काफ़ी प्रबल है, दोनों मंगल इनके हाथ पर बढ़िया ही दिख रहा है, मतलब प्लैनेट्स इनके ठीक हैं, बहुत गड़बड़ नहीं है, मैक्सिमम प्लैनेट्स ठीक है। तो जुपिटर गड़बड़ था, मैं उपाय दूंगा। बाकी मैक्सिमम प्लैनेट्स जब ठीक हों तो विशेषकर समस्याओं को ये नहीं बताता है, ज़िंदगी पर आने वाले सफलताओं को ही इंडिकेट करता है, ग्रहों दृष्टिकोण से अच्छे फल को बताता है। तो मैक्सिमम प्लैनेट्स मैं ठीक समझ रहा हूँ इस हथेली के माध्यम से। तो ये तो हो गई बात इनकी पॉजिटिविटी की। तो केवल पॉजिटिविटी से आप ज़िंदगी पर आगे नहीं बढ़ते, पॉजिटिविटी के साथ साथ पॉजिटिविटी के साथ साथ हमें ये भी देखना होता है कि कितनी ज़्यादा नेगेटिविटी अथवा कितनी कम है। अगर नेगेटिविटी ज़्यादा होगी तो ये आपके लिए तकलीफदेह माना जाएगा, कम होगी तो ये आपके लिए अच्छा माना जाएगा। तो अभी भी इस चीज़ को हम देखने का कोशिश करते हैं कि क्या नेगेटिविटी इनकी हथेली बता रही है और दिखा रही है। तो नेगेटिविटी में ना मैं बताना चाहूँगा कि आपकी रेखाएं तो बड़ी अच्छी आपके हाथ पर बनी हुई है, लेकिन रेखाओं में स्ट्रेंथ बहुत कम है। तो जब रेखाओं में विजिबिलिटी बहुत कम है तो ये एक नेगेटिविटी होता है, ये एक प्रकार का नेगेटिविटी होता है, जिसके संदर्भ में ये कहना अनुचित नहीं है कि जातक को दिखता तो अपॉर्चुनिटी बहुत ज़्यादा है, लेकिन उनको सफलता नहीं मिलती। उसका कारण ये है कि आपकी रेखाओं में स्ट्रेंथ कम है। अगर इसी रेखाओं में विजिबिलिटी अच्छी होती, स्ट्रेंथ अच्छा होता, तो इसके भी आपके ज़िंदगी पर बहुत ही अच्छे फल देखने को मिलते हैं। हालांकि अभी एक आयु के बाद तो आपकी रेखाएं बड़ी विजिबल हैं, बड़ी क्लियर हैं, तो इसके उपरांत तो आपको अच्छा फल देखने को जरूर मिलेगा, लेकिन शुरुआती दौर में विजिबिलिटी की कमी की वजह से जातक की ज़िंदगी में थोड़ी परेशानियां आती हैं। तो ये तो हो गई पहली बात। दूसरी, जुपिटर का यहाँ से दबाव, ये प्रायः हथेली पर दिख जाता है और ये एक सर्टन आयु तक लगभग तीस बत्तीस साल तक तो स्ट्रगल्स को तो बताता है। जातक की ज़िंदगी में इसके रिगार्डिंग कुछ स्ट्रगल्स हो सकते हैं, जातक की ज़िंदगी में इसके रिगार्डिंग कुछ परेशानियां आ सकती हैं, ये इस बात का परिचय जरूर कराता है। खैर, आपको इस बात को भी ज़्यादा दिमाग पे नहीं लगाना है, क्योंकि ये समय आपका जा चुका है। अब कितना टेंशन लेंगे आप, और टेंशन लेने से क्या हो जाता है, टेंशन लेना भी उचित नहीं होता है कभी कभार।
तो और तीसरी नेगेटिविटी कुछ राहु रेखा भी थी जो थोड़ा बहुत डैमेज का रीज़न बन जाता है किसी व्यक्ति के ज़िंदगी पर, और कुछ साइंस इंपॉर्टेंट आपके हाथ पर बन भी रहे हैं, लेकिन डेवलपमेंट कम होने की वजह से, स्ट्रेंथ कम होने की वजह से इसके बहुत सुंदर फल जातक को देखने को नहीं मिलते, लेकिन बन जरूर रहे हैं। मैं यही उम्मीद करूंगा कि इसके आने वाले समय में अच्छा फल आपको मिले, बेहतर फल आपको मिले। चूँकि ये बुध रेखा में कम स्ट्रेंथ है, तो जब ये पॉजिटिव नहीं है तो नेगेटिव है, तो जब इसके स्ट्रेंथ आ जाएंगे तो ये बहुत ज़्यादा पॉजिटिव रेखा मानी जाएगी, बहुत शानदार पॉजिटिव अवस्था मानी जाएगी। तो ये इनके इनके कुछ नेगेटिविटी थी, हालांकि कुछ और भी थे जो कि मैं अभी जब एनालिसिस करूंगा जनरल तो मैं चीज़ों को बताऊंगा। अभी इनके प्रश्न थे कि आगे की ज़िंदगी कैसी रहेगी, आगे की ज़िंदगी में क्या कुछ तरक्की इनको देखने को मिल सकती है, इस विषय पर इनको जानना था। तो देखिए, मैं तो आपके जीवन रेखा से बता दूंगा, बाकी कुछ इंडिकेशंस अगर आपके हाथ पर फलित हो जाए तो फिर क्या कहने, फिर तो बहुत ही अच्छी बात है, फिर तो ज़िंदगी पर तरक्की ही तरक्की होती है और ज़िंदगी पर दिक्कत नहीं होती। बाकी जो भी नेगेटिविटी है इसके लिए आपको बेहतर रिस्पांस के लिए कि आपकी पॉजिटिविटी आपको ज़्यादा रिस्पांस कर पाए, नेगेटिविटी कम डैमेज कर पाए, इसके लिए आपको रेमेडी ज़रूर करना चाहिए। उस रेमेडी का मैं चर्चा आपसे पर्सनली ज़रूर कर लूँगा, इस बात को लेकर आप चिंतित ना रहें। और अभी मैं आपके जीवन रेखा से ना चीज़ों को क्लियर कर देता हूँ। जीवन रेखा बहुत चीज़ तो आपके हथेली पर क्लियर कर ही देती है, तो हमें जीवन रेखा को तो अवश्य संज्ञान में लेना चाहिए और उसको देखने की आवश्यकता भी बहुत ज़्यादा पड़ती है। तो शुरुआती दौर से थोड़ा दबाव ये इस बात का परिचय जरूर कराता है कि ज़्यादा के स्ट्रगल रहते हैं लाइफ में थोड़े, ये एक स्ट्रगलिंग फेज को बताता है, स्ट्रगल्स को इंडिकेट करता है। इसके उपरांत थोड़ी सी राहु रेखा आपके हाथ पर जरूर थी, शुरुआती दौर में स्ट्रगल्स को ये भी बता रही थी, कुछ समस्याओं को इंडिकेट कर रही थी। बाद बाकी प्रोग्रेस लाइन बहुत ज़बरदस्त है, जातक की ज़िंदगी पर तरक्की तो होती ही होती है, नो डाउट। एक राहु रेखा और है आपकी हथेली पर, तो ये लगभग लगभग आपके तेईस साल के आसपास है। हालांकि बीस साल तक भी थोड़ा स्ट्रगल रहता है, तेईस के बाद ही आप कहीं ना कहीं लाइफ में आगे बढ़े, तेईस चौबीस के बाद। पच्चीस में तरक्की थी, चौबीस में हल्की दिक्कत, तो थोड़ी स्ट्रगल्स रही है। चौबीस के बाद कुछ प्रगति के योग थे, छब्बीस में थे, अट्ठाईस में थे, एक उनतीस में कोई दिक्कत थी, तीसवें साल में तरक्की के योग थे, ये यहाँ पर देख लो तीसवें साल के आसपास, हाँ तीसवें साल में थे, फिर एक आपके बत्तीस में, तैंतीस में कोई दिक्कत, तैंतीस के बाद एक छत्तीस में दिक्कत, एक हल्की सी अड़तीस में दिक्कत, उनचालीस में एक तरक्की ही था आपके ज़िंदगी पर, बहुत ज़बरदस्त तरक्की था। जब भी प्रोग्रेस लाइन हो ना तो जातक के को एक एनर्जी मिलता है और एक अपॉर्चुनिटी मिलता है, तो अपॉर्चुनिटी और एनर्जी के कारणवश जातक ज़िंदगी पर आगे बढ़ने के लिए प्रेरित हो सकते हैं, और जब आप ज़िंदगी पर आगे बढ़ने के लिए प्रेरित होते हैं तो फिर कामयाबी मिलती है। फिर एक आपके बयालीस साल के आसपास बहुत बढ़िया तरक्की है, फिर एक पैंतालीस साल के आसपास भी बहुत ज़बरदस्त तरक्की है, फिर एक सैंतालीस साल के आसपास है, फिर यहाँ पर से एक पचास, पचास के बाद पचास के आसपास कुछ बड़ी यात्राओं का भी यह परिचय करा रही है।
तो मैं भी मैं आपकी ज़िंदगी को बड़ी यात्राओं में भी देख रहा हूँ, पचास इक्यावन साल के आसपास। फिर एक पचपन साल में तरक्की है, आगे की लाइफ लाइन बहुत स्मूथ है। पचपन में साल के बाद ना जीवन रेखा में कोई रुकावटें नहीं है, जीवन रेखा आपकी बहुत स्मूथ हो रही है। तो जब जीवन रेखा स्मूथ हो जाए फिर तो क्या ही समस्या है ज़िंदगी पर, फिर तो क्या ही प्रॉब्लम ज़िंदगी पर। और ये एक लगभग आपके सत्तर साल के आसपास है, उसके बाद भी लाइफ लाइन बहुत बढ़िया है। तो मुझे कोई वैसा समस्या आपके लाइफ लाइन पर नहीं दिख रही है। एक समय के बाद राहु रेखा भी कम है, एक समय के बाद अच्छी प्रगति की रेखा भी है जो जातक की ज़िंदगी पर निरंतर प्रगति को बताती है। और जब जीवन रेखा स्मूथ है ना तो लगभग 90% केस में तो यही देखा गया है कि अगर भाग्य रेखा और जीवन रेखा स्मूथ है तो फिर लाइफ में कोई प्रॉब्लम नहीं होती, मतलब आपका एक सोर्स ऑफ इनकम बना रहता है। अब देखो प्रॉब्लम तो ज़िंदगी का पार्ट है, वो तो प्रॉब्लम होता ही रहता है, उसमें क्या ही सोचना, उसको तो आपको सामना करना है उसका, वो प्रो तो चलता रहता है, लाइफ का वो पार्ट है एक तरह से देखा जाए तो। लेकिन हाँ, जातक ज़िंदगी को बहुत स्मूथ स्मूथ बिताते हैं, ये इस बात का परिचय जरूर कराता है। तो लाइफ लाइन तो आपकी इतनी विजिबिलिटी के साथ है, इतनी अच्छी है, तो ये स्मूथनेस को तो बता ही रही है। और एक बहुत शानदार मंगल रेखा ये भी इंडिकेट कर रही है कि जो भी राहु रेखा का समय आपने अपनी ज़िंदगी पर देखा है उसके दुष्परिणाम से बचने हैं तो ये मंगल रेखा बहुत ज़्यादा कारगर होती है। तो ये मंगल रेखा एक कारगर अवस्था को जरूर बता रही है, जरूर समझा रही है, तो बहुत अच्छी बात है। तो यहाँ पर से ये इनके प्रश्न हो गए, बाकी इनके पॉजिटिव और नेगेटिव अवस्थाएं होंगी और अभी इनके हथेली का हम जनरल अध्ययन करेंगे, चीज़ों को और गहराई पूर्वक समझने का कोशिश करेंगे और इनको इनके प्रश्नों के लिए जो भी उत्तर मैं दे पाऊँ वो देने का कोशिश करूँगा। तो चलिए मैं इनके देखता हूँ, इनके एक पिक से, ये वाला पिक इनका ही है। और यहाँ पर से अगर आप ठीक से देखो ना तो एक बढ़िया स्क्वायर हथेली है और लगभग लगभग प्लान स्ट्रेंथ में तो ये राज्यों कारक हथेली को बता रही है। ज़िंदगी में एक एक्सट्रीम कंफर्ट रहता है, इस बात का परिचय कराती है। गुलाबी हथेली है, मतलब अगर लाइफ में प्रॉब्लम्स भी आ जाए, अगर किसी कारणवश लाइफ में समस्याएं भी आ जाए, फिर भी ऐसे व्यक्ति ज़िंदगी को बड़ी स्मूथनेस के साथ बिताते हैं। गुलाबी है ही धन को अट्रैक्ट करती है, जब भी पैसे की आवश्यकता हो कहीं ना कहीं से ज़िंदगी पर धन जरूर आ जाता है, ये इस बात का परिचय कराती है। इसके उपरांत एक ज़बरदस्त थंब है, यवाकृति यहाँ पर से मैं देख रहा हूँ, तो जब भी सपोर्ट की आवश्यकता पड़ेगी आपको मिल जाएगी। थंब वैसे बहुत ज़बरदस्त है आपका, तो ये इस बात का परिचय जरूर कराता है कि जातक बहुत ही अच्छे महत्वाकांक्षी होते हैं, इच्छा शक्ति बड़ी प्रबल है, डिजायर्स के बड़े अच्छे लाइन से व्यक्ति काफ़ी ज़्यादा महत्वाकांक्षी, कुछ ट्रायंगल से तो नेगेटिविटी को दूर कर रही है। एक ज़बरदस्त थंब है, तो एक ज़बरदस्त व्यक्तित्व का परिचय कराता है, एक शानदार व्यक्तित्व का। तो यहाँ पर से ये चीज़ बड़ी स्पष्टता के साथ समझ में आ गई कि बढ़िया थंब है, कितना भी खराब समय आ जाए हाथ फैलाने वाली पर्सनैलिटी आपकी बिल्कुल नहीं है, तो बेहतरीन थंब। मैं आगे देख रहा हूँ, समझदारी के लोग काफ़ी अच्छे, व्यक्ति बहुत समझदार है, फिंगर पर खड़ी रेखा है, इंसान दिल के भी बड़े अच्छे होते हैं, दिल भी बड़ा अच्छा होता है, उम्दा होता है, नो डाउट। उसके उपरांत मैं आगे अगर देखूँ तो यहाँ पर से दबाव है, तो व्यक्ति थोड़े से मैं खर्चीले प्रवृत्ति का जरूर होता है। ये छोटा है आपकी बृहस्पति फिंगर, सन की बड़ी है, तो इंसान हिम्मती तो है, टिंड कर अच्छी धार्मिक आस्था। सैटर्न फिंगर आपके मेहनत को बता रहा है, सूर्य फिंगर रिंगर हिम्मत को तो इंडिकेट कर ही रहा है, बुध फिंगर थोड़ी छोटी, तो कम्युनिकेशन स्किल वाइज थोड़ी सी दिक्कत, कभी कभार डिसीजन मेकिंग में थोड़ी प्रॉब्लम। वैसे कम्युनिकेशन स्किल वाइज तो विशेषतम दिक्कत नहीं होता, हाँ निर्णय लेने में थोड़ी परेशानियों का सामना करना पड़ता है। तो इस अवस्था में मैं ऐसे लोगों को यही कहता हूँ कि निर्णय को सोच समझ के लेने की आवश्यकता है, क्योंकि यही आपके हथेली पर थोड़ी नेगेटिव मुझे दिख रही है। कभी भी निर्णय लो, ये कोई ज़रूरी नहीं है कि इसके लिए कोई एज आपका बॉन्डेड है कि यही एज में आप खराब लोगे। कुछ समय के बाद तो आप खुद भी सीख जाते हैं, लेकिन फिर भी थोड़ा सा विचार करके निर्णय ले लें, एकदम से ना निर्णय ले ले। तो ये इनके फिंगर के विषय में कुछ महत्वपूर्ण बातें थी। जुपिटर प्रबलता के साथ दिख रहा है, यहाँ पर से दबा तो इंसान का जिंदगी पर स्ट्रगल्स को तो बताता है, कुछ ट्राइंगल्स जो आपके डिग्री पूरे करने के योग को तो बता रही थी, प्रोग्रेस लाइन तो थी कुछ। परोपकारी रेखा है, जातक परोपकारी जरूर होते हैं, जातक हंड्रेड परसेंट समझ लो लोगों के लिए करना पसंद करते हैं। यहाँ से दबाव है तो व्यक्ति थोड़ा सा स्ट्रगल लाइफ में करते हैं, थोड़ा ज़्यादा ही करते हैं। और एक समय के बाद बृहस्पति प्रबल है, लेकिन फिर भी इसका उपाय कर लेना चाहिए। एक तो गुरुदेव की आराधना करें आप और बृहस्पति देव की आराधना करें, दूसरा कुछ और भी रेमेडी है जो मैं आपको बता दूंगा। माइंड रेखा बहुत ज़बरदस्त है, इतनी बढ़िया माइंड रेखा आपकी ज़रूर है कि किसी भी विषम परिस्थिति में आप चीज़ों को बहुत ही तरीके के साथ हैंडल कर सकते हैं। एक मुझे मिस्टीरियस क्रॉस जैसी आकृति दिख रही है जो छत्तीसवें साल के बाद अच्छा परिवर्तन को इंडिकेट करती है। नई छत्तीस तो उनतालीस उनचालीस के बाद, मतलब छत्तीसवें साल के बाद लाइफ में एक चेंजेस को बताती है, जो कि बहुत शानदार आपका क्रॉस दिख रहा है। दो ट्रायंगल बहुत ही अद्भुत अवस्था में है, तो डेफिनेटली आपका उनचालीसवें या छत्तीसवें साल के बाद लाइफ बदलने के आसार हैं। और बढ़िया आपकी हृदय रेखा है, ये भी बहुत ही अच्छी मुझे दिख रही है। विष्णु योग का फॉर्मेशन रूटीन को फॉलो करने वाले हैं, ये भी इस बात का गहराई पूर्वक परिचय करा रही है। बैलेंस काफ़ी अच्छा, दिल दिमाग के तंदुरुस्त है। जब भी ये रेखाएं बड़ी पैरेलल होती है ना एक दूसरे के, तो ज़िंदगी पर ना बड़ी बैलेंस्ड अवस्था होती है, जहाँ तक ज़िंदगी पर आगे बढ़ सकते हैं। इसके उपरांत एक बहुत बढ़िया भाग्य रेखा का ब्रांच भी इसको आप कह लो, जो कि भाग्य के साथ को बता रही है। यहाँ से दबाव है तो व्यक्ति मेहनती है। भाग्य रेखा ज़िंदगी का लास्ट तक है तो भाग्य का पूरा साथ। लाइन ऑफ एजुकेशन ठीक है, जातक बहुत समझदार प्रवृत्ति के, पैतृक संपत्ति का मध्यम स्तरीय साथ। सूर्य रेखा प्रबल है, ये फिश अगर विजिबल हो जाए तो फिर सोने पर सुगंध वाली बात है। कुछ ब्रांचेस के साथ सूर्य रेखा है जो कि आपके टैलेंटेड होने का परिचय कराती है। ऐसे व्यक्ति गुणी है, टैलेंटेड है। एक डिस्टर्ब शुक्र वाले जैसी आकृति थी, तो थोड़े मूड स्विंग भी आपकी लाइफ में हुए हैं, अक्सर होते ही रहते हैं। तो माइंड पर नियंत्रण करने की आपको आवश्यकता है। बाकी आगे भी सूर्य रेखा यहाँ से देखो एक वीनुमा आकृति बना रही है जो कि बहुत गजब है, इवन बहुत शानदार। ये एक माइंड रेखा के ब्रांचेस है तो कोई दिक्कत नहीं है। लगभग चौंतीस पैंतीस वर्ष के बाद एक बहुत ज़्यादा इंडिपेंडेंट नेचर आपका हुआ है, चीज़ों को हिम्मत से लेने का आप अब सीख चुके हैं।
तो वीणु आकृति सूर्य पर्वत पर बहुत पैसा देता है, करोड़ों देता है। बुध पर खड़ी रेखा है तो ये इंसान के तेजी का परिचय कराती है। जातक बहुत तेज है, किसी भी प्रकार के कार्य को लाइटली नहीं लेते हैं, सीरियसली करते हैं और हमेशा उद्देश्य पैसा कमाने का ही रखते हैं और हमेशा उद्देश्य ज़िंदगी पर आगे बढ़ने का ही रखते हैं ऐसे व्यक्ति। दोनों मंगल पर, दोनों सन मरकरी अच्छी है तो बुद्धि विवेक से कार्य करते हैं। दोनों मंगल बहुत ज़बरदस्त है तो हाईली एनर्जेटिक, एनर्जी का परिचय करा रही है। ज़्यादातर पराक्रमी होते हैं और हमेशा समर्पित रहते हैं लाइफ में आगे बढ़ने हेतु। अगर किसी भी व्यक्ति का मंगल प्रबल नहीं है तो कहीं ना कहीं वैसे व्यक्ति थोड़े कम एनर्जेटिक होते हैं, स्वास्थ्य से, स्वास्थ्य की समस्याओं से ग्रसित रहते हैं। अगर मंगल प्रबल है तो उत्तम स्वास्थ्य के मालिक होते हैं, दीर्घायु होते हैं। हालांकि आयु को लेकर विशेषतम टिप्पणी तो मैं नहीं करता हूँ, लेकिन हाँ, मंगल प्रबल हो तो दीर्घायु कहने में कोई बुराई नहीं है, कोई समस्या नहीं है। तो दोनों मंगल आपका बढ़िया है। फिर देखो एक ज़बरदस्त आपका चंद्रमा है, ये कहीं ना कहीं ज़िंदगी पर धनागमन को बताता है, पैसे के फ्लो को बताता है, घर से दूर की उन्नति को बताता है। भाग्य रेखा शुरुआती दौर से थी लेकिन बहुत विजिबिलिटी के साथ नहीं थी। चौबीस पच्चीस के बाद बढ़िया रही है भाग्य रेखा, एक बहुत बढ़िया बुद्ध रेखा बन रही है money triangle के साथ। अगर इस रेखा में विजिबिलिटी आ जाए तो फिर क्या ही कहने, एक सूर्य रेखा भी बन रही है, आगे भी आपकी भाग्य रेखा अच्छी, थोड़ी विजिबिलिटी आ जाए तो और मज़ा आ जाए। हालांकि इनके भाग्य रेखा में ना छत्तीसवें के बाद ज़्यादा विजिबिलिटी है, कुछ स्क्वायर जैसी आकृति के साथ है और कुछ प्रॉपर्टी का योग भी है जो कि मिलेगा आपको उनचालीस अड़तीस के बाद आपके अच्छे समय का यह आगमन बता रहा है। थोड़ा सा खराब समय से आप अच्छे समय में आते हैं तो थोड़ा समय जरूर लगता है, लेकिन आपको पैनिक नहीं होना है। ज़बरदस्त जीवन रेखा, आयु दीर्घायु, मंगल रेखा भी प्रबल है, प्रॉपर लग्जरी के लाइन से शादी शादी के बाद भाग्योदय होती है। मनी मैनेजमेंट प्रबल है, जिंदगी पर पैसा आता ही है, इस बात का परिचय जरूर कराती है। तो शुक्र काफ़ी प्रबलतम अवस्था में है, मंगल पर थोड़ी लाइन्स है तो थोड़ा सा चिंता स्वभाव आपको जरूर बताती है। बाकी मंगल भी आपका ठीक कंडीशन में है, शुक्र भी बढ़िया है, तो लाइफ में प्रॉब्लम क्या है, कोई दिक्कत नहीं है। हाँ, थोड़ा समय खराब है, आगे अच्छा आ जाएगा। तो ये था इनका का पूर्णतः विश्लेषण। अगर आपको हमारा ये वीडियो पसंद आए लाइक कर दे, कमेंट कर, सब्सक्राइब कर दे। व्यक्तिगत रूप से मैं इस तरह का दिखा के सही जानकारी पाना चाहते हैं, हमारा WhatsApp नंबर डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, लेके आप संपर्क कर सकते हैं। धन्यवाद।